तो अब इस मूवी यानी कि Kingdom of the Planet of the Apes, इसको मिलाकर इस श्रेणी में चार Movies आ चुकी हैं। दो हज़ार ग्यारह में पहली मूवी आई थी Rise of the Planet of the Ape, जिसके अंदर हमें देखने को मिला था कि कैसे वायरस फैल रहा है, कैसे एक नई स्पीसीज के अंदर समझदारी के गुण मतलब विकसित हो रहे हैं, अब यहाँ पर कैसे वो इंसानों का विरोध कर रहे हैं। तो वो जो चीज हमें देखने को मिल रही थी, एक नई कहानी हमारे सामने डेवलप हो रही थी, वो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लग रही थी। वो मुझे मूवी, पहली वाली मूवी बहुत पसंद आई थी। फिर इसके बाद दो हज़ार चौदह के अंदर सेकंड मूवी आती है Dawn of the Planet of the Apes, जो मैं कहूंगा कि फर्स्ट मूवी के कंपैरिजन में उतनी ज्यादा अच्छी नहीं थी। आ, उसके बारे में देखिए, ये जो फोर सेकंड मूवी आई, इसके बाद जो थर्ड मूवी आई थी दो हज़ार सत्रह के आसपास आई थी, War of the Planet of the Ape, जो फर्स्ट और सेकंड के अगर मैं उनसे कंपेयर करूं तो उसके अंदर और ज्यादा इंटरेस्ट कम हो गया था। अब इन Movies का मैंने अलग से Review कर भी रखा है कि ये कितनी अच्छी हैं, क्या क्या इनके अंदर कमियां हैं, ऑलरेडी मैं इनके बारे में एक अलग से वीडियो बना भी चुका हूँ। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले जो फोर्थ मूवी आई है दो हज़ार चौबीस के अंदर Kingdom of the Planet of the Apes. हाँ, ये मूवी अभी फिलहाल जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ शायद थिएटर्स में ना हो, मैं इसको देख चुका हूँ। रीजन ये कि इतना लेट हमेशा की तरीके से वही रीजन, भाई साहब टाइम नहीं मिला। हाँ, कोशिश कर रहा हूँ कि भाई टाइम निकालूं, अब चीजों को एक तरीके से मतलब रेगुलेट करूं, आपको टाइम पे चीजें प्रोवाइड करूं। वो I hope so शायद एक या दो महीने में मैं आपके सामने वो चीजें करने लग जाऊंगा। खैर, आपको उससे क्या है मतलब, आप वीडियो पे फोकस करिए। तो यहाँ पर जो हमारे सामने फोर्थ मूवी आती है Kingdom of the Planet of the Apes, इसके कहानी के बारे में अगर हम चर्चा करें तो अगर आपने इसका ट्रेलर देखा होगा तो ट्रेलर से ही आप समझ जाओगे इसमें क्या कहानी होने वाली है। और एक मूवी मैंने देखी थी दो हज़ार एक में Planet ऑफ the Apes, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत कहानी मैंने इस मूवी में जो कहानी दिखाई गई उससे मैंने रिलेट कर लिया था कि जैसे यहाँ पर जो हमें कहानी देखने को मिल रही है कि वानरों का अब साम्राज्य फैल चुका है, इंसानों की जो प्रजाति है वो खत्म होने की कगार पर है, वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। इस मूवी में यही मेन कहानी या मेन थीम जो हमें नजर आती है कि अब साम्राज्य को कैसे आगे फैलाना है, जो वानर हैं उनके गुट बन गए हैं, कोई शांति को प्रमोट करता है, कोई भाई हिंसा को प्रमोट करता है, कोई इंसानों में यकीन करता है, कोई नहीं करता है। सीजर के मरने के बाद अब जो वानर हैं उनका अपना पास्ट उनको नहीं पता है, वो अपने पास्ट को जानना चाह रहे हैं, उनको पास्ट बताया जाता है, एक तोड़ मरोड़ के उनका पास्ट उनके सामने रखा जाता है। तो वो सब चीजें हमें देखने को मिल रही है। एक हम कहते हैं कि जेन जी, एक नई जनरेशन की चीज जो लोग हैं, जो टीनेजर्स हमारे सामने आते हैं, इसके अंदर भी जेन जी करके वानर हमारे सामने आए हैं। नोआ नोआ करके एक वानर है जो अपने गुट से अलग होकर उसकी एक जर्नी हमें इसके इस मूवी में दिखाई जाती है। ये इस मूवी के अंदर कहानी दिखाई गई है कि भाई कैसी उसकी जर्नी रहती है, क्या क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है, क्या क्या सर्वाइव कैसे किया जा रहा है, इंसान कैसे अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, इन तमाम सवालों के जवाब इसको मूवी को जब देखेंगे तभी आपको मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं, देखो इस मूवी में अच्छा क्या है, बुरा क्या है, कमी क्या क्या है इस मूवी में। देखो अच्छाई की अगर हम बात करें, अच्छा क्या है इस सीरीज में, तो डेफिनेटली मूवी स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है। और जब मैं इस मूवी को देखने गया था मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी इस मूवी से कि यार ये मूवी बहुत अच्छा मतलब काम करेगी, बहुत अच्छा एक तरीके से हमें कंटेंट देगी, लेकिन वो सारी उम्मीदें के ऊपर ये मूवी पानी फेर देती है, क्योंकि जिस तरीके का कंटेंट या जिस तरीके की स्टोरी आगे बढ़ाई गई है वो बहुत स्लो तरीके से मतलब वो बोर करने लग जाती है। हाँ स्टार्टिंग में ठीक है, लेकिन जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ रही है तो एक मैं कहूँगा कि मूवी में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी थी कि यार इन सब चीज़ों को एक्सप्लोर करे, इन चीज़ों को डेप्थ में दिखाए, वो चीज़ें ना करके इन्होंने एक स्लो इस मूवी को कर दिया है। फाइटिंग सीन की अगर मैं बात करूं तो देखो यार, अगर आपने फर्स्ट मूवी देखी है तो उसके कंपैरिजन में या सेकंड मूवी के कंपैरिजन में इस मूवी के जो फाइटिंग सीन है वो उतने दमदार नहीं है। हाँ मूवी के सिनेमेटोग्राफी, वी एफ एक्स हो गए, सी जी आई होगी, वो काफी बढ़िया है, नो डाउट वो बहुत एक अच्छे तरीके से हमारे सामने दिखाई गई हैं, रिप्रेजेंट की गई हैं, लेकिन कहानी उतनी दमदार मुझे नहीं लगी। और एक जो मुझे कमी लगी, जो मैंने इसकी पहली जो तीन मूवी, तीन पार्ट कह लो, जो मूवी मैं देख चुका हूँ, उसके अंदर हमें जब देखने को मिलता है कि जो वानर हैं उनके अंदर जो समझदारी की जो एक लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है, वो चीज़ों को बहुत जल्दी सीखते हैं, समझते हैं। तो वो जो एक समझ थी, भाई आपने देखा है कि तीन सीजर को मरे हुए काफी टाइम हो गया, काफी साल बीत चुके हैं, एक नई जनरेशन आ चुकी है, तो जो एक समझदारी थी, क्या वो समझदारी और ज्यादा डेवलप या इवोल्व होके इन वानरों को नहीं दिखाना चाहिए था? हमें एक तरीके से ऐसे लगता है कि अभी अभी बने हैं, इनके ऊपर अभी वो एक्सपेरिमेंट हुआ है, अभी वो वायरस फैला है, तो इन इन वानरों को ज्यादा कुछ नहीं पता है। तो वो मुझे एक बहुत ज्यादा एक लूप होल कह सकते हैं, कमी कह सकते हैं, वो चीज मुझे लगी कि यार आपको यहाँ पर इवोल्यूशन तो इन वानरों का दिखाना चाहिए था और चीजों को बहुत बेहतर तरीके से दिखा देना चाहिए था, लेकिन वो चीजें इसके अंदर नहीं देखने को मिलती है, जो मुझे बहुत ज्यादा निराश करती है। सच में मैंने बहुत ज्यादा उम्मीदों के साथ इस मूवी को देखना शुरू किया था, लेकिन वो उन एक्सपेक्टेशंस के ऊपर खरी नहीं उतरती है। मुझे बहुत ज्यादा बुरा लगा जब इस मूवी को खत्म करके जब मैं बाहर जा रहा था, मैं सोच रहा था यार ये सही नहीं किया इन्होंने, और इसका क्या अगला पार्ट आएगा नहीं आएगा यार, इसके बाद भी इसके बारे में भी कोई ये मूवी लास्ट में कुछ खास दिखाती नहीं है कि हाँ हमें दिखाए कि यार इसको, इस मूवी की कहानी को ऐसे आगे आगे बढ़ाया जाएगा, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं। जो बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटिंग मुझे वहां पर भी वो लगी। मेरे तरफ से तो देखो यार इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सिक्स आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने ये मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। एक करेक्टर और है जिसके बारे में शायद मैं बात करना भूल गया हूँ, मैं एक करेक्टर है, वो भी करेक्टर इतना दमदार मुझे नहीं लगा है।
अगर इस करेक्टर के बारे में अगर और भी बात करूं तो एक तरीके से आपको स्पॉइलर मिल जाएगा, फिर आप मुझे ही ब्लेम करने लग जाओगे कि स्पॉइलर दे दिया, हमारा इंटरेस्ट खराब कर दिया। खैर, तो मैं कह सकता हूँ कि यार करेक्टर वाइज भी जो भी इसमें इंसान दिखाए गए बहुत लिमिटेड ही इंसान है, एक का दुक्का ही इंसान है, तो उनका भी रोल इतना इम्पैक्टफुल नहीं है इस सीरीज में, इस मूवी के अंदर। तो अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी या बुरी, थोड़े बहुत अपने जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करना। नहीं देखी है तो अगर ये आपके नज़दीकी थिएटर्स में है तो आप बेशक इसको देख सकते हैं वन टाइम कंसिडर करके, और अगर नहीं लगी है तो वेट कर लीजिए ओ टी टी के प्लेटफॉर्म पर, किसी भी ओ टी टी के प्लेटफॉर्म पर तो ये आ ही जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।